बिहार पुलिस कांस्टेबल एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण प्रश्नों का यह टेस्ट है, इसको आप बनाते भी चलिए। इसमें सभी अच्छे लेवल का प्रश्न है जो एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। पहला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार में शिशु लिंगानुपात कितना है। एग्जाम में बिहार से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछा जाता है। 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार में लिंगानुपात जो है 918 है। इस क्वेश्चन में जो पूछा जा रहा है शिशु लिंगानुपात, शिशु लिंगानुपात में जो काउंट किया जाता है जीरो से लेकर छः वर्ष की आयु तक, सिर्फ इसमें छः वर्ष की आयु तक काउंट किया जाता है। तो बिहार में बाल लिंगानुपात यानी शिशु लिंगानुपात जो है 935 है, सही आंसर होगा 935। और ओवरऑल लिंगानुपात यानी सभी उम्रों को मिलाकर जो लिंगानुपात है 918 है, तो यह भी आपको याद रख लेना है, 918 है, यह भी पूछा जाता है एग्जाम में। अगला क्वेश्चन है, भारतीय कमल का वैज्ञानिक नाम है। भारत का राष्ट्रीय पुष्प जो है कमल है और एग्जाम में वैज्ञानिक नाम भी पूछ दिया जाता है। तो सही आंसर जो होगा फर्स्ट ऑप्शन इसका सही होगा, नेलम्बो न्यूसीफेरा। भारत का राष्ट्रीय पशु है बाघ है और बाघ का वैज्ञानिक नाम है पैंथेरा टाइग्रिस। और भारत का राष्ट्रीय वृक्ष है बरगद है और बरगद का वैज्ञानिक नाम है फैकस बेंथालिस। अगला क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो सही आंसर जो होगा इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सरोजिनी नायडू। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष जो थी श्रीमती एनी बेसेंट और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक ए ओ ह्यूम थे। अगर सिर्फ यहाँ पर पूछा जाता कि प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी तो एनी बेसेंट होता है। इस क्वेश्चन में जो पूछा जा रहा है प्रथम भारतीय महिला, तो भारतीय महिला सरोजिनी नायडू है। अगला क्वेश्चन है, शैवाल और कवक के मिलने से लाइकेन बनता है जिसे कहा जाता है। लाइकेन में जो होता है कवक एवं शैवाल दोनों होता है, तो एग्जाम में यह भी पूछा जाता है। तो शैवाल में, लाइकेन में जो होता है शैवाल और कवक दोनों और बनता है जिसे कहा जाता है कन्वर्जन कहा जाता है। तो डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, कन्वर्जन। अगला क्वेश्चन है, 50 डिग्री सेल्सियस का मान फ़ारेनहाइट में होगा। इसको बनाना सीख लीजिए कैसे बनाना है, एग्जाम में पूछ दिया जाता है इस तरह का क्वेश्चन। तो इस सूत्र का आपको प्रयोग करना है, सी बाय फाइव बराबर एफ माइनस बत्तीस बाय नाइन, इस सूत्र की सहायता से आप इस क्वेश्चन को बना सकते हैं। अब इसको अप्लाई कैसे करना है, तो यहाँ पर सी है, सी मीन्स है सेल्सियस, एफ मीन्स है फ़ारेनहाइट। अगर आपको मान एग्जाम यहाँ पर क्वेश्चन में फ़ारेनहाइट में दिया हुआ रहेगा तो एफ के जगह पर रखिएगा, अगर सेल्सियस में मान दिया हुआ रहेगा तो सी के जगह पर मान रखना है। तो इस क्वेश्चन में 50 डिग्री सेल्सियस दिया हुआ है तो सी के जगह पर 50 रख देंगे तो एफ का मान आ जाएगा। तो इस इक्वेशन की सहायता से आपको बनाना है। तो इस सूत्र को याद रख लीजिएगा, सी बाय फाइव बराबर एफ माइनस बत्तीस बटा नौ। चलिए अब इसको बनाते हैं। तो सी के जगह पर क्या करना है, 50 रख देना है। तो पचास बट्टा पाँच हो गया बराबर एफ माइनस बत्तीस बाय नाइन।
अब इसको सॉल्व कर दीजिएगा, एफ का मान आ जाएगा। सॉल्व कैसे कीजिएगा तो 50 है, बाय में 5 है, यहाँ पर बट्टा में 5 है, सॉल्व कीजिएगा 10 आ जाएगा, 10 में 9 से क्रॉस गुना कीजिएगा 90 होगा। एफ माइनस बत्तीस बराबर नब्बे हो गया, तो एफ बराबर हो जाएगा नब्बे प्लस बत्तीस, नब्बे में बत्तीस जोड़िएगा तो एक सौ बाईस, डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, एक सौ बाईस आ जाएगा। सिर्फ आपको ये सूत्र याद रखना है, आप एग्जाम में बना लीजिएगा क्वेश्चन आसानी से। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस वर्ष रेगुलेटिंग एक्ट पारित किया गया था? रेगुलेटिंग एक्ट जो पारित किया गया था सत्रह सौ तिहत्तर में, सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार के किस जिला में सर्वोच्च लिंगानुपात दर्ज किया गया है? बिहार जीके से रिलेटेड इसी तरह का क्वेश्चन पूछा जाता है, ज़्यादातर क्वेश्चन बिहार की जनगणना से संबंधित ही पूछा जाता है, लेकिन दो से तीन क्वेश्चन यहाँ से पूछा ही जाएगा, तो इसको अच्छे तरीके से क्लियर कर लीजिएगा। फर्स्ट क्वेश्चन भी बिहार से रिलेटेड ही था। 2011 की जनगणना के अनुसार पूछा जा रहा है सर्वोच्च लिंगानुपात किस जिला का है, तो सही आंसर होगा गोपालगंज। 1021 लिंगानुपात है, यह भी याद रख लेना है। और सबसे कम लिंगानुपात जो है मुंगेर जिला का 876 है। एग्जाम में इस तरह से भी पूछ दिया जाता है कि बिहार में ऐसे कितने जिले हैं जिसका लिंगानुपात 1000 से अधिक है, तो मात्र एक जिला है गोपालगंज, 1021 लिंगानुपात। बाकी जितने भी जिला है सभी का लिंगानुपात 1000 से कम ही है और सबसे कम है मुंगेर जिला का, सबसे अधिक हो जाएगा गोपालगंज। अगला क्वेश्चन है, विश्व जल दिवस प्रतिवर्ष मनाया जाता है। इस तरह का बेसिक क्वेश्चन पर्यावरण से रिलेटेड पूछा जाता है, एक क्वेश्चन दिवस से रिलेटेड ही पूछा ही जाता है। फॉरेस्ट गार्ड एग्जाम में भी पूछा गया था, फॉरेस्टर एग्जाम में भी पूछा गया था, तो बिहार पुलिस कांस्टेबल में भी यहाँ से पूछा जाएगा। तो विश्व जल दिवस प्रत्येक वर्ष जो मनाया जाता है 22 मार्च को, और 22 मार्च को बिहार दिवस भी मनाया जाता है। अब नेक्स्ट यहाँ पर है 22 मई, तो विश्व जैव विविधता दिवस 22 मई को मनाया जाता है। विश्व पृथ्वी दिवस 22 अप्रैल को मनाया जाता है और 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। 16 सितंबर को ओजोन संरक्षण दिवस या ओजोन दिवस मनाया जाता है। ये सभी पॉइंट आप जरूर याद रख लीजिएगा। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय स्थित है। अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय जो स्थित है हेग में, ये ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। देश का नाम याद रखना है नीदरलैंड, नीदरलैंड में हेग है, सही आंसर हो जाएगा हेग में। और इसमें टोटल जजों की संख्या भी याद रखना है। तो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में टोटल जजों की संख्या 15 है और कार्यकाल जो है 9 वर्ष है। तो एग्जाम ऐसे भी पूछ दिया जाता है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय में टोटल जज की संख्या कितनी है, तो 15 है और कार्यकाल है 9 वर्ष का। स्थापना जो हुई थी 1946 में। अगला क्वेश्चन है, भारत की संविधान में चुनाव प्रणाली का प्रावधान किन अनुच्छेद में किया गया है? तो चुनाव प्रणाली का जो प्रावधान है भारतीय संविधान के भाग 15 में और अनुच्छेद 324 से लेकर 29 तक, तो बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। भाग 15 यह भी याद रख लेना है आपको। अनुच्छेद 324 में निर्वाचन आयोग के बारे में वर्णन है और अनुच्छेद 326 में वोट देने के अधिकार के बारे में वर्णन है। तो एग्जाम में पूछ दिया जाता है कि वोट देने का अधिकार अनुच्छेद कौन सा अनुच्छेद में है, तो अनुच्छेद 326 में है।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा एक रूपांतरित तना है? तो इस तरह का बेसिक क्वेश्चन बायोलॉजी से रिलेटेड पूछा जाता है। तो इसमें से जो रूपांतरित तना है, आलू तना है, गाजर और मूली जो हो जाएगा जड़ हो जाएगा, शकरकंद कंद का रूपांतरित है। अगला क्वेश्चन है, मयूरभंज खनिज क्षेत्र स्थित है। मयूरभंज खनिज क्षेत्र जो स्थित है उड़ीसा राज्य में, बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, ब्रायोफाइट्स पादप सामान्यतः पाए जाते हैं। ब्रायोफाइट्स पादप सामान्यतः जो पाए जाते हैं नमी क्षेत्र में, सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, नम एवं छायादार आवासों में। अगला क्वेश्चन है, भारत का सबसे अधिक लीची का उत्पादक राज्य है। तो भारत का सबसे अधिक लीची का उत्पादक राज्य है बिहार, फर्स्ट ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। जूट उत्पादन में बिहार का स्थान दूसरा है और मखाना उत्पादन में बिहार का प्रथम स्थान है पूरे भारत में। तो याद रख लेना है, मखाना में प्रथम स्थान है, लीची में प्रथम स्थान है और जूट उत्पादन में दूसरे स्थान पर है। पहला स्थान पर पश्चिम बंगाल राज्य है। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है। और जिला का नाम तो मुजफ्फरपुर जिला हो जाएगा, लीची उत्पादन में अग्रणी है। अगला क्वेश्चन है, सोनार में प्रयुक्त तरंगें होती है। तो सोनार में जो तरंग का प्रयोग किया जाता है पराश्रव्य तरंग का, तो सही आंसर जो हो जाएगा पराध्वनि, ये ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। सोनार का प्रयोग करते हैं जल के अंदर देखने के लिए। अगला क्वेश्चन है, भारत का राष्ट्रीय वृक्ष है। तो बेसिक क्वेश्चन बिल्कुल एग्जाम में पूछा ही जाता है। भारत का राष्ट्रीय जलीय जीव हो गया, राष्ट्रीय वृक्ष, राष्ट्रीय पक्षी, ये सभी एग्जाम में एक क्वेश्चन फिक्स है कि यहाँ से पूछा ही जाता है। तो भारत का राष्ट्रीय वृक्ष जो है बरगद है, बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। और बिहार का राजकीय वृक्ष पीपल है, ये भी याद रख लीजिएगा, बिहार का राजकीय वृक्ष पीपल है और भारत का राष्ट्रीय वृक्ष बरगद है। भारत का राष्ट्रीय फल आम है। अगला क्वेश्चन है, भारत में कुल राज्यों की संख्या है। इस बीच में अभी जो भी राज्य है और केंद्र शासित प्रदेश है तो इस बीच में चेंज किया गया है, इस कारण से एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो गया यह क्वेश्चन। भारत में कुल राज्यों की संख्या जो है अट्ठाईस है, फर्स्ट ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। केंद्र शासित प्रदेश की संख्या टोटल आठ है, अब नौ नहीं केंद्र शासित प्रदेश है, आठ है। छब्बीस जनवरी 2020 को दादरा नगर हवेली एवं दमन दीव केंद्र शासित प्रदेश को दोनों को विलय करके एक केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया है। तो अब दादरा नगर हवेली एवं दमन दीव एक केंद्र शासित प्रदेश है और राजधानी जो है दमन है। एग्जाम में ऐसे भी पूछा जा सकता है, दादरा नगर हवेली एवं दमन दीव की राजधानी है तो दमन है। टोटल केंद्र शासित प्रदेश की संख्या आठ है, राज्यों की संख्या अट्ठाईस है। अगला क्वेश्चन है, नई शिक्षा नीति को लागू करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा है? 2020 में नई शिक्षा नीति लागू किया गया है, तो नई शिक्षा नीति लागू करने वाला देश का पहला राज्य जो है, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा हिमाचल प्रदेश, बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। यहाँ से जो सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, समिति का नाम आपसे पूछा जाएगा एग्जाम में, नई शिक्षा नीति लागू करने समिति से रिलेटेड, तो कस्तूरी रंगन समिति है, समिति का नाम याद रख लीजिएगा कस्तूरी रंगन समिति। और शिक्षा का जो इसमें फॉर्मेट है पाँच प्लस तीन, प्लस तीन प्लस चार है। पहले जो शिक्षा का फॉर्मेट था टेन प्लस टू था, यानी टेंथ एग्जाम में बोर्ड होता था, इसके बाद बारहवीं एग्जाम में आपको बोर्ड देना है। लेकिन अब जो है इस तरह से फॉर्मेट है पाँच प्लस तीन, पाँच तक फाउंडेशन क्लास है, इसके बाद तीन हो गया आठ, और आठ के बाद पहले क्या होता था कि टेंथ में बोर्ड होता था, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। यहाँ पर पाँच प्लस तीन आठ हुआ, आठ के बाद यहाँ पर ग्यारह हो गया, यानी ग्यारहवीं क्लास, इसके बाद यहाँ पर चार साल का फॉर्मेट हो गया ग्रेजुएशन का। तो इस तरह से अब फॉर्मेट है नई शिक्षा नीति में। तो पाँच प्लस तीन प्लस तीन प्लस चार, ये शिक्षा का फॉर्मेट आपको याद रखना है। पहले टेन प्लस टू जो है यह खत्म अब हो जाएगा, तो हिमाचल प्रदेश इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, भारत में किस वर्ष तक मलेरिया उन्मूलन का लक्ष्य रखा गया है? तो बिहार पुलिस कांस्टेबल एग्जाम में तीन से चार करेंट अफेयर से रिलेटेड भी क्वेश्चन पूछ दिया जाता है। तो करेंट अफेयर से रिलेटेड जो क्वेश्चन पूछा जाएगा इसी तरह का क्वेश्चन पूछा जाएगा, बहुत ही हाईलाइट क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब यहाँ पर जो भी पॉइंट बताएंगे सभी आपको याद रख लेना है, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है भारत में किस वर्ष तक मलेरिया उन्मूलन का लक्ष्य रखा गया है? तो मलेरिया उन्मूलन का जो लक्ष्य रखा गया है सही आंसर हो जाएगा 2030 तक। इसके बाद आपको याद रखना है टीबी का, तो टीबी उन्मूलन का लक्ष्य रखा गया यानी टीबी खत्म करने का पूरे देश से 2025 तक का लक्ष्य रखा गया, 25 मीन्स इसको आप 2025 समझिएगा। इसके बाद हो गया हेपेटाइटिस, हेपेटाइटिस खत्म करने का जो लक्ष्य रखा गया है 2030 तक, और भारत से 2014 में ही पोलियो खत्म हो गया है। डब्ल्यू एच ओ विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा 2014 में भारत को पोलियो मुक्त घोषित कर दिया गया है। तो 2014 में पोलियो मुक्त हो गया है, टीबी हो गया 2025, हेपेटाइटिस हो गया 2030 और मलेरिया उन्मूलन का लक्ष्य रखा गया है 2030 तक। तो सही आंसर हो जाएगा 2030। अगला क्वेश्चन है, वर्तमान समय में श्री रामनाथ कोविंद भारत के राष्ट्रपति है। एग्जाम में राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री का सीरियल नंबर पूछ दिया जाता है। तो सही आंसर जो हो जाएगा चौदहवें राष्ट्रपति है, बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। उपराष्ट्रपति का सीरियल नंबर है तेरहवां और प्रधानमंत्री का सीरियल नंबर है पंद्रहवां। अभी वर्तमान समय में उपराष्ट्रपति है एम वेंकैया नायडू, तेरहवें उपराष्ट्रपति है। अगला क्वेश्चन है, कांगेर घाटी वन्यजीव अभ्यारण्य भारत के किस राज्य में है? कांगेर घाटी वन्यजीव अभ्यारण्य भारत के छत्तीसगढ़ राज्य में है। सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, रक्त को थक्का जना जमाने में क्या मदद करता है? तो रक्त को थक्का जमाने में विटामिन का नाम भी याद रखना है, विटामिन के मदद करता है, लेकिन इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है, इसमें से आपको बताना है। तो डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, प्लेटलेट्स मदद करता है और थ्रोम्बोसाइट भी मदद करता है। तो ऑप्शन में इस तरह से भी दिया हुआ रहता है, तो थ्रोम्बोसाइट्स भी याद रख लीजिएगा। विटामिन के, विटामिन से अगर पूछा जाएगा क्वेश्चन तो विटामिन के होगा, थ्रोम्बोसाइट्स होगा और प्लेटलेट्स होगा। यह सभी रक्त के थक्का को जमाने में मदद करता है। अगला क्वेश्चन है, कालाजार किस कारण होता है?
इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा लिस्मिनिया प्रोटोजोआ के कारण से, बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जरा दृष्टि दोष के उपचार में किस दर्पण का इस्तेमाल किया जाता है? तो जरा दृष्टि दोष के उपचार में जो प्रयोग किया जाता है बायोफोकल लेंस, इसमें उत्तल एवं अवतल दोनों लेंस लगा हुआ रहता है, तो डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा बायोफोकल लेंस। अगला क्वेश्चन है, जिला न्यायाधीश की नियुक्ति की जाती है। इस क्वेश्चन में जिला न्यायाधीश पूछा गया है। जिला न्यायाधीश की नियुक्ति जो की जाती है राज्यपाल द्वारा, डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। सर्वोच्च न्यायालय एवं उच्च न्यायालय की न्यायाधीश की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। और इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है जिला न्यायाधीश, तो जिला न्यायाधीश की नियुक्ति राज्यपाल द्वारा की जाती है। अगला क्वेश्चन है, मेगा ट्रॉपिक्स उपग्रह संयुक्त अभियान है। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा मेगा ट्रॉपिक्स जो संबंधित है मौसम से संबंधित है, फर्स्ट ऑप्शन इसका सही हो जाएगा भारत और फ्रांस का। अगला क्वेश्चन है, ऊर्जा का ऐसा मात्रक है। कार्य एवं ऊर्जा का ऐसा मात्रक जो होता है जूल है, शक्ति का ऐसा मात्रक वाट है, बल का ऐसा यूनिट होता है न्यूटन और विद्युत धारा का ऐसा मात्रक है एम्पियर। सही आंसर हो जाएगा जूल। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किसे लाल ग्रह कहा जाता है? तो इसमें से आपको बताना है किसे लाल ग्रह कहा जाता है। तो लाल ग्रह जो कहा जाता है मंगल को, बी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। बृहस्पति को पीला ग्रह कहा जाता है और पृथ्वी को नीला ग्रह कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, लोकपाल की स्थापना पहली बार कब की गई थी? इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा, लोकपाल की पहली बार स्थापना स्वीडन में की गई थी 1809 में। ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। देश का नाम भी याद रखना है स्वीडन। और भारत में अभी वर्तमान समय में लोकपाल जो है पीसी घोष, पूरा नाम हुआ पिनाकी चंद्र घोष। अगला क्वेश्चन है, आग्नेय चट्टान का उदाहरण है। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा, आग्नेय चट्टान का जो उदाहरण है ग्रेनाइट, बेसाल्ट, यह सभी आग्नेय चट्टान का उदाहरण है। डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा बेसाल्ट। अगला क्वेश्चन है, वह द्वीप जिस पर चार्ल्स डार्विन ने फिंचिस पर जैव विकास के संदर्भ में अध्ययन किया था। चार्ल्स डार्विन ने अध्ययन जो किया था, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा डी ऑप्शन गैलपैगोस द्वीप। गैलपैगोस द्वीप जो है प्रशांत महासागर में है और इस द्वीप पर बहुत अधिक जैव विविधता है, यानी विभिन्न प्रकार के जीव जंतु पाए जाते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक बिहार एवं उत्तर प्रदेश की संयुक्त परियोजना है? तो बिहार पुलिस कांस्टेबल एग्जाम में इस तरह से क्वेश्चन पूछ दिया गया था कि बिहार, उत्तर प्रदेश एवं नेपाल की संयुक्त परियोजना है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा गंडक परियोजना। गंडक परियोजना में बिहार, उत्तर प्रदेश एवं नेपाल शामिल है।
अगला क्वेश्चन है, भारत में रेलवे तंत्र कब स्थापित किया गया था? तो ऐसा नहीं है कि एग्जाम में बेसिक क्वेश्चन नहीं पूछा जाता है। Bihar enforcement sub inspector exam में 6 दिसंबर 2020 को इस तरह से क्वेश्चन पूछ दिया गया था, भारत में रेलवे की शुरुआत कब हुई है? तो सही आंसर जो होगा अठारह सौ तिरपन। इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है भारत में रेलवे तंत्र कब स्थापित किया गया था, तो अठारह सौ तिरपन हो जाएगा। गवर्नर जनरल का नाम याद रखना है, लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में रेलवे की शुरुआत की गई थी। पहली बार जो रेल चली है मुंबई से थाने के बीच चौंतीस किलोमीटर, जगह का नाम भी याद रखना है, इस तरह से पूछ दिया जाता है कहाँ से कहाँ के बीच चली है, तो मुंबई से थाने के बीच चौंतीस किलोमीटर रेल चली थी पहली बार। अठारह सौ तिरपन इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, पानीपत की दूसरी लड़ाई कब लड़ी गई थी? पानीपत का तीन युद्ध हुआ है और तीनों आपको याद रखना है। तो पानीपत का प्रथम युद्ध जो हुआ था बाबर एवं इब्राहिम लोदी के बीच, बाबर एवं इब्राहिम लोदी के बीच 1526 में पानीपत का प्रथम युद्ध हुआ था और इसमें जो जीत हुई थी बाबर की, इसके बाद मुगल वंश का शासन भारत में शुरू हुआ। तो एग्जाम में ऐसे पूछ लिया जाता है कि मुगल वंश कब, मुगल वंश का शासन भारत में कब शुरू हुआ है, तो 1526 में इसी युद्ध में बाबर की जीत के बाद। इसके बाद दूसरा युद्ध हुआ है तीस साल बाद, सीधा इसमें आप तीस जोड़ दीजिएगा अगर याद नहीं रहता है तो पंद्रह सौ छप्पन में, पंद्रह सौ छप्पन में पानीपत का तीसरा युद्ध हुआ है अकबर एवं हेमू के बीच, जिसमें जीत जो हुई है अकबर की। और तीसरा युद्ध हुआ है सत्रह सौ इकसठ में अहमद शाह अब्दाली एवं मराठों के बीच। अहमद शाह अब्दाली अफगान शासक था और मराठों के बीच हुआ है, जिसमें युद्ध युद्ध में जीत जो हुई है अहमद शाह अब्दाली की। तो सही आंसर होगा इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है दूसरा युद्ध, तो दूसरा युद्ध कब हुआ है, तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा पंद्रह सौ छप्पन। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है, इसमें कौन सा गलत है आपको बताना है। तो फर्स्ट कथन है भारतीय संविधान में कुल अनुच्छेदों की संख्या तीन सौ पंचानवे है, तो यहाँ पर मूल संविधान में टोटल अनुच्छेद की संख्या जो है तीन सौ पंचानवे है, तो सही है। इसके बाद है वित्त आयोग का गठन भारतीय संविधान के अनुच्छेद दो सौ अस्सी के अंतर्गत किया जाता है, तो यह भी सही है। और यह भी याद रख लेना है वित्त आयोग का गठन जो किया जाता है अनुच्छेद दो सौ अस्सी के अंतर्गत राष्ट्रपति द्वारा। इसके बाद है मैडम कामा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष थी, तो यह गलत दिया हुआ है, इससे पहले भी क्वेश्चन आया हुआ था। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष जो थी एनी बेसेंट, और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष सरोजिनी नायडू थी। इसमें दिया हुआ मैडम भिखाजी कामा, तो गलत हो जाएगा। इसके बाद है politics in India Rajni Kothari के पथ प्रदर्शक शोध अध्ययन है, तो सही है, सी ऑप्शन गलत दिया हुआ है। अगला क्वेश्चन है भारत का उपराष्ट्रपति, यहाँ पर चार कथन दिया हुआ है, नीचे कूट दिया हुआ है, इसमें से आपको बताना है, तो देख लीजिए। फर्स्ट यहाँ पर है भारत का उपराष्ट्रपति भारत का द्वितीय उच्चतम प्रतिष्ठित पदाधिकारी है, तो सही है। यहाँ पर पावर के रूप में अगर देखिएगा तो प्रथम स्थान पर होता है राष्ट्रपति, दूसरे स्थान पर होता है उपराष्ट्रपति, तो यह सही है। इसके बाद है भारत के उपराष्ट्रपति के पास अपने पद से जुड़ा कोई औपचारिक कार्य नहीं है, तो यह भी सही है।
इसके बाद है राष्ट्रपति की अनुपस्थिति में उसके कार्य करता है, यह भी सही है। इसके बाद है राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है, यदि राष्ट्रपति त्यागपत्र देता है या पदच्युत यानी पद से हटाया जाता है तो उसकी मृत्यु हो जाती है, उस कंडीशन में कार्य करता है, तो यह भी सही है। दो नंबर पॉइंट को लेकर आपको डाउट होगा तो भारत के उपराष्ट्रपति के पद से जुड़ा कोई औपचारिक कार्य नहीं है, यह सही है। भारत का उपराष्ट्रपति जो होता है राज्यसभा यानी उच्च सदन का सभापति होता है और अपने पद से रिलेटेड कोई औपचारिक कार्य नहीं होता है, तो सभी इसमें सही ही दिया हुआ है। डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, सभी एक दो तीन चार कथन सही है। अगला क्वेश्चन है प्रकाश की गति निर्भर करती है। प्रकाश की गति जो निर्भर करती है अपवर्तनांक पर, और अपवर्तनांक डिपेंड करता है घनत्व पर, डेंसिटी पर। इस क्वेश्चन में प्रत्यास्था जड़त्व दिया हुआ है, प्रत्यास्था और जड़त्व पर डिपेंड नहीं करता है, तो सही आंसर जो हो जाएगा इस क्वेश्चन का डी ऑप्शन, न ही माध्यम की प्रत्यास्था और न ही जड़त्व पर। अगला क्वेश्चन है पीयूष ग्रंथि कहाँ पर स्थित होती है। इस क्वेश्चन का जो सही आंसर हो जाएगा पीयूष ग्रंथि जो पाई जाती है मस्तिष्क में, फर्स्ट ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। पीयूष ग्रंथि से रिलेटेड एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन पूछा जाता है। पीयूष ग्रंथि का जो इंग्लिश नाम है पिट्यूटरी ग्लैंड है, ग्लैंड मीन्स हो गया ग्रंथि, पीयूष का हो गया पिट्यूटरी, पिट्यूटरी ग्लैंड इंग्लिश नाम इसका है। अगला क्वेश्चन है पीयूष ग्रंथि कहाँ पर स्थित होती है। अगला क्वेश्चन है पीयूष ग्रंथि कहाँ पर स्थित होती है। पीयूष ग्रंथि से रिलेटेड एग्जाम में बहुत सारे क्वेश्चन पूछा जाता है, तो यहाँ पर जितने भी पॉइंट बताएंगे सभी पॉइंट को क्लियर कर लीजिएगा। पीयूष ग्रंथि जो पाई जाती है मस्तिष्क में, फर्स्ट ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। पीयूष ग्रंथि का इंग्लिश नाम है पिट्यूटरी ग्लैंड। पीयूष ग्रंथि मस्तिष्क में पाई जाती है और इसे जो कहा जाता है मास्टर ग्रंथि। शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है पीयूष ग्रंथि और शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है यकृत। यकृत का ही दूसरा नाम जिगर है। शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है यकृत और शरीर की सबसे छोटी ग्रंथि है पीयूष ग्रंथि। पीयूष ग्रंथि से वृद्धि हार्मोन का स्राव होता है। अगला क्वेश्चन है निम्न प्रदूषकों में से कौन जैव विघटित है। जैव विघटित यानी जिसको जीवाणु कवक द्वारा अपघटित किया जा सकता है, तो पारा, प्लास्टिक, एस्बेस्टस यह नहीं होगा। प्लास्टिक लाखों साल तक इसमें कोई भी चेंज नहीं होता, जैसे है वैसे ही रहेगा। इसी तरह से पारा, एस्बेस्टस भी है, लेकिन बी ऑप्शन में दिया हो वाहित मल, तो वाहित मल को बिल्कुल जीवाणु कवक द्वारा अपघटित किया जा सकता है बैक्टीरिया द्वारा। अगला क्वेश्चन है ब्रह्मपुत्र नदी बांग्लादेश में क्या कहलाती है। इस तरह का बेसिक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है तो गलत होने का बहुत ज़्यादा चांस रहता है, तो इसको अच्छे तरीके से याद कर लीजिएगा। ब्रह्मपुत्र नदी को बांग्लादेश में जो कहा जाता है सही आंसर हो जाएगा जमुना, और गंगा नदी को बांग्लादेश में पद्मा कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है सुमात्रा द्वीप अवस्थित है। सुमात्रा द्वीप जो अवस्थित है हिंद महासागर में, और देश का नाम पूछा जाएगा तो इंडोनेशिया। फर्स्ट ऑप्शन इसका सही हो जाएगा हिंद महासागर। अगला क्वेश्चन है निम्न में से किसे सैग्यूओरस कहा जाता है।
सैग्यूवोरस जो कहा जाता है मच्छर को, डी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, माधव राष्ट्रीय उद्यान कहाँ स्थित है? माधव राष्ट्रीय उद्यान जो स्थित है मध्य प्रदेश राज्य में, सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। इससे पहले कांगेर घाटी था वन्यजीव अभ्यारण्य, तो कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान छत्तीसगढ़ राज्य में है और माधव राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश राज्य में है। अगला क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय की न्यायिक पूर्वावलोकन की शक्ति किस अनुच्छेद के अंतर्गत आती है? सर्वोच्च न्यायालय की न्यायिक पूर्वावलोकन की शक्ति अनुच्छेद एक सौ सैंतीस के अंतर्गत आती है। इसका वर्णन जो अनुच्छेद एक सौ सैंतीस में, यहाँ पर दो ऑप्शन में अनुच्छेद एक सौ सैंतीस है, तो फर्स्ट को ही सही मानिए। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसने अठारह सत्तावन की क्रांति को राष्ट्रीय क्रांति नेशनल रिवोल्ट घोषित किया? अठारह सत्तावन की क्रांति को राष्ट्रीय क्रांति जो घोषित किया था बेंजामिन डिजरॉली, फर्स्ट ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, मुद्रा योजना के अंतर्गत तरुण ऋण की राशि है। मुद्रा योजना से रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। भारत सरकार की जितने भी योजनाएं हैं उसको जरूर आप अच्छे तरीके से क्लियर कर लीजिए, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। अभी आप देखे होंगे फॉरेस्ट गार्ड, फॉरेस्टर एग्जाम में एक एक क्वेश्चन योजना से रिलेटेड पूछा गया था। मुद्रा योजना के अंतर्गत तरुण ऋण की राशि जो है, इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा आप सीरियल से देख लीजिए। मुद्रा योजना का सबसे पहले तो फुल फॉर्म आपको याद रखना है, एग्जाम में फुल फॉर्म ही पूछ दिया जाता है, तो एम यू डी आर ए इस तरह से हुआ। और इसका जो फुल फॉर्म है micro units development refinance agency है। मुद्रा योजना जो लॉन्च किया गया था आठ अप्रैल 2015 को, तो जितने पुराने योजना है पूछ दिया जाता है कि कब लॉन्च किया गया था, तो डेट तो नहीं पूछा जाएगा लेकिन वर्ष पूछ दिया जाता है। तो 2015 में लॉन्च किया गया था और इसके अंतर्गत तीन तरह की ऋण राशि दी जाती है। पहला है पहला शिशु ऋण है, शिशु ऋण के अंतर्गत पचास हज़ार तक की राशि दी जाती है। दूसरा है किशोर, किशोर के अंतर्गत पचास हज़ार से लेकर पाँच लाख तक की लोन दी जाती है। और तीसरा है तरुण, तरुण यानी वयस्क, तो इसमें जो दी जाती है पाँच लाख से लेकर दस लाख तक। तो सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। मुद्रा योजना में अधिकतम दस लाख तक की राशि लोन के रूप में दी जाती है। तो इस तरह से भी पूछ दिया जाएगा कि अधिकतम अधिकतम कितनी राशि दी जाती है, तो दस लाख तक। शिशु में हो गया पचास हज़ार तक, किशोर में हो गया पचास हज़ार से पाँच लाख तक और तरुण में हो गया पाँच लाख से दस लाख तक। तो सी ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। तीन तरह की ऋण राशि दी जाती है। अगला क्वेश्चन है, 2020 में होप मिशन टू मार्स किस देश के द्वारा प्रक्षेपित किया गया? 2020 में होप मिशन टू मार्स यह जो प्रक्षेपित किया गया है संयुक्त अरब अमीरात देश द्वारा। शॉर्ट नेम इसका है यूएई, पूरा नाम होता है यूनाइटेड अरब अमीरात, संयुक्त अरब अमीरात। अगला क्वेश्चन है, सूरज सहित सभी तारों में ऊर्जा का स्रोत है। तो सूरज सहित सभी तारों में जो ऊर्जा का स्रोत होता है नाभिकीय संलयन, फर्स्ट ऑप्शन इसका सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जिप्सम का रासायनिक सूत्र है। जिप्सम का जो रासायनिक सूत्र है C S O four into two H two O, first option इसका सही हो जाएगा। सेकेंड में जो दिया हुआ है C S O four into half H two O one by two H two, यह जो है प्लास्टर ऑफ पेरिस का सूत्र है।
अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन से थ्री आर पर्यावरण रक्षा से जुड़े हैं? तो थ्री आर जो पर्यावरण से रिलेटेड है और इसमें थ्री आर का मीन्स जो होता है reduce, reuse, recycle. C option इसका सही हो जाएगा, रिड्यूस, रीयूज, रिसाइकल। पचास में से आप कितना सही क्वेश्चन बनाए हैं आप सभी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और आप लोगों को वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जुड़ जाइए।